नमस्कार, COGNIZANT ACADEMY के यूट्यूब मंच पर आप सबों का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे झारखंड शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद रांची द्वारा इंटरमीडिएट की जो वार्षिक परीक्षा होने वाली है सत्र 2023 और 24 के लिए, उसके मॉडल प्रश्न पत्र की। जहाँ तक सवाल है मॉडल प्रश्न पत्र का, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था, खासकर इस बार, क्योंकि पैटर्न में बहुत सारे चेंजेस जो है वो ऑलरेडी कर दिए गए हैं। तो एग्जामिनेशन शेड्यूल देने के बाद जो आपका पुराना पैटर्न था जिसमें 35 मार्क्स के, अगर हम लोग Physics की बात करें या प्रैक्टिकल सब्जेक्ट की बात करें तो 35 मार्क्स के जो एमसीक्यूज थे वो आपके ओएमआर सीट पे होने वाले थे और रिमेनिंग जो 35 मार्क्स के हैं वो आपको सब्जेक्टिव पैटर्न के लिए होता था। तो इस बार जो है आपका ओएमआर सीट वाली जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल ख़त्म कर दी गई है। पूरा का पूरा क्वेश्चन जो है आपको लिखना है। तो पैटर्न जो है अब आपका फाइनली रिलीज़ हो गया है, इसलिए इस पैटर्न को ध्यान देना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। बात करते हैं Physics की, तो Physics में पहले भी जो टोटल पूर्णांक होता था, जो फुल मार्क्स होता था 70, अभी भी है, पहले भी था, है ना। टाइम जो है आपको जो दिया जाता था वो 3 आवर्स का होता था और इस बार भी आपको 3 आवर्स ही मिलेंगे, तो उसमें किसी भी तरह का कोई बदलाव नहीं आया है। तो यहाँ पर देखिए बदलाव क्या है। पहला अगर आप देखें तो क्वेश्चन नंबर 1 टू 25, ये 1 टू 25 जो क्वेश्चन है ये आपके एमसीक्यूज होंगे, आपके पास 4 ऑप्शंस होंगे और उन 4 ऑप्शंस में आपको एक करेक्ट करना है, लेकिन आपको लिखना होगा, ओएमआर सीट आपको प्रोवाइड नहीं कराई जाएगी। नेक्स्ट अगर हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर 26 टू 34, अगर आप देखो तो कोट यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है 9 है, लेकिन आपको जो है 7 क्वेश्चन करने हैं। ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है, आपको 1 लाइन में, 2 लाइन में, ठीक है, मैक्सिमम जो है आपको लिखने हैं, क्योंकि यहाँ पर मार्क्स जो प्रोवाइड किया गया है वो आपका 1 मार्क्स का है, राइट। तो इसीलिए इस पर बहुत ज़्यादा डिटेल जो है जाने की ज़रूरत नहीं है, जो क्वेश्चन पूछा जाए उसी के अकॉर्डिंग जो है आपको आंसर करना है, राइट। तो यहाँ पर देखिए ये टोटल 26 टू 34 9 क्वेश्चन है, लेकिन आपको अटेम्प्ट करना है 7। दैट मीन्स आपको 2 क्वेश्चन यहाँ पर एक्स्ट्रा मिल रहा है, लेकिन आपको उसमें से देखना है कि कौन से 7 क्वेश्चन जो है आपको एग्जैक्टली आ रहा है, उसी को आपको सॉल्व करना है। तो यहाँ पे देखिए 7 जो क्वेश्चन है वह वन वन मार्क्स के हैं, तो इस तरह से अगर आप देखें तो यहाँ पर टोटल सेवन मार्क्स हो जाता है। नेक्स्ट अगर आप देखो question number thirty five to forty two, question number thirty five to forty two, यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन एट हैं, जिसमें आपको सिर्फ सिक्स क्वेश्चन करने हैं और ये सिक्स क्वेश्चन जो हैं ये थ्री मार्क्स के हैं। तो थ्री मार्क्स के हैं तो टोटल एटीन हो जा रहा है यहाँ पर इस सेक्शन में। तो यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल जो है आपको जाने की ज़रूरत है। अगर डायग्राम का ज़रूरत है डायग्राम दे, मैथमेटिकल ट्रीटमेंट का ज़रूरत है तो वहाँ पे थोड़ा सा मैथमेटिक्स को भी ज़रूर से आपको दिखाना चाहिए। लास्ट जो क्वेश्चन का है question number 43 to 48, total 48 question जो है आपसे पूछे जा रहे हैं इस बार। तो 43 टू 48 अगर आप देखें तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पर सिक्स है, लेकिन आपको जो है सिर्फ फोर क्वेश्चन जो है आपको अटेम्प्ट करना है। हर एक क्वेश्चन के लिए आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे और इस तरह से जो लॉन्ग आंसर टाइप जो क्वेश्चन है उसमें टोटल आपको ट्वेंटी क्वेश्चंस मैक्सिमम दिए जाएँगे। तो इस तरह से अगर आप देखो तो twenty five plus seven plus eighteen plus twenty ये मिला के हो जाते हैं सेवेंटी। तो इस तरह से टोटल सेवेंटी मार्क्स के क्वेश्चन जो है वह पूछे जाएँगे। अब यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन में आपको कहीं जो पुराना वाला सिलेबस है उससे तो क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, इसको भी आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। तो अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो कोई भी क्वेश्चन जो है, मैं रैंडमली जो है किसी क्वेश्चन को पढ़ दूँ। यहाँ पे देखो दी क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, the specific resistance of a rod of copper as compare to that of the wire of copper is, है ना। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है या फिर question number two three four five, है ना, कोई भी क्वेश्चन जो है अगर आप देखो तो यहाँ पर डिलीटेड पार्ट का नहीं है। कहने का मतलब है कि आपको बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है जो जेसीईआरटी ने पहले जारी किया था। यहाँ पर भी कोई भी क्वेश्चन जो है वो आपके सिलेबस के बाहर का नहीं है। मतलब ये कंफर्म हो गया है कि आपको जो है आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। जो जारी किया गया है जेसीईआरटी के द्वारा बिल्कुल उसी सिलेबस से मैं देख पा रहा हूँ सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं वह हैं। अब थोड़ा सा मैं शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस पे आ जाऊँ। एमसीक्यूज़ में तो कोई भी क्वेश्चन मुझे दिखाई नहीं दे रहा है जो आउट ऑफ सिलेबस है या जो सिलेबस में नहीं रखा गया है उससे कुछ पूछ दिया हो, ऐसा कुछ भी क्वेश्चन यहाँ पर नहीं है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 26 में क्या है, name the physical quantity whose SI unit is newton per coulomb, is it a scalar और ए वेक्टर क्वांटिटी। ये आपके सिलेबस में मौजूद है। अगर मैं रैंडमली जो है आगे बढ़ूं क्वेश्चन नंबर अगर 29 की बात करें, two particles have equal momenta, what is the ratio of their de Broglie wavelength. तो ये भी आपके सिलेबस में है। Write Biot Savart's law in vector form आपके सिलेबस में है। 36 क्वेश्चन में आ जाएं तो derive an expression for the force acting on a current carrying conductor placed in a uniform magnetic field. तो बिल्कुल जो है मैं देख पा रहा हूँ एकदम से आपके सिलेबस में जैसा है हूबहू वैसे ही क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम लोग यहाँ पर देखें, रिसेंटली मैंने जो वीडियो बनाया था गैल्वेनोमीटर पे, वो भी यहाँ पर है। तो what is galvanometer, describe the construction and working of a galvanometer using label diagram, ये आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर 48 में। फिर अगर हम लोग 45 में देखें, derive an expression for drift velocity of free electrons in a conductor in terms of relaxation time, तो ये भी मैंने आपको कराया था। और अगर आप देखो तो यहाँ पर भी कोई भी क्वेश्चन जो है आउट ऑफ सिलेबस नहीं है। कहने का मतलब साफ है कि अब आपको पूरा का पूरा स्ट्रिक्टली जो है सिलेबस को फॉलो करना है, सिलेबस से बाहर कोई भी क्वेश्चन पूछा नहीं जाएगा, ये अब जाकर कंफर्म हो चुका है, राइट। तो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं हर एक क्वेश्चंस को मैं डिटेल में आपको सॉल्व कराऊंगा। आइदर एमसीक्यूज है या शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है या फिर लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चंस को मैं डिटेल में आपको वीडियो के ज़रिए भी आपको बताऊंगा। और क्लास में जो आपका हो रहा है, ठीक है, वो तो चल ही रहा है, है ना। तो अब जो है पूरे एफर्ट के साथ, पूरे एनर्जी के साथ जो है आप अपने एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन करें। Wish you all the best. अभी कुछ भी आपको डाउट नहीं रखना चाहिए कि सिलेबस से कहीं बाहर भी तो नहीं पूछेगा। बिल्कुल सिलेबस की एक जेरोक्स कॉपी जो है आप करा के अपने पास रखें और उसी के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशंस को करें। तो all the best for your examinations. इस वीडियो में इतना ही। अब हम जब नए वीडियो के साथ आएंगे तो ये सारा का सारा जो मॉडल क्वेश्चन सेट है उसको हम लोग सॉल्व करेंगे, पूरा डिटेल एनालिसिस के साथ सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, जिसकी वीडियो बन चुकी है उसको छोड़कर। Okay, thank you for watching this video.